इंडिया वर्सिज अस्टेलिया टीटवंटी स्रीज पांच दिन तीन मैच क्यों जरूरी है भारत और अस्टेलिया के लिए टीटवंटी स्रीज जानी सभी का जवाब तो दोस्तों अगर आप हमारी चैनल पर नहीं आए है तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर ले तो चली वीडियो को स्टार्ट करते हैं भारत और अस्टेलिया के बीच टीटवंटी स्रीज का अगाज भी स्टंबर से हो रहा है तीन मैच की यह हैं टीटवंटी स्रीज काफी एहम होने वाली है क्योंकि इसके बाद भारत को टीटवंटी वर्ल्ड कप खेलना है ऐसे में तेयारियों के लिए यह हैं काफी एहम सिरीज है सिरीज से जुड़ी अन्यबाते जानिए टीटवंटी वर्ल्ड कप 2022 से पहले टीम इंडिया तेयारियों के आखिर दोर में है अब टीटवंटी वर्ल्ड कप को एक महिने से भी कम समय बचा है ऐसे में यहां टीम इंडिया क हर कदम वर्ल्ड कप से तेयारियों से जुड़ा माना जाएगा इसी कड़ी में पहली परिक्सा अस्टेलिया के खिलाफ 20 सितंबर से शुरू हो रही है बारत को अपने घर में अस्टेलिया के खिलाफ तीन मैच की T20 सिरीज खेलनी है यह सिरीज क्यों जरूरी है और इस सिरीज नागपूर में 2 शाड़ी सात बजे खेला जाएगा तीसरा T20 पत्चीस सितंबर हैदराबाद में 3 शाड़ी सात बजे खेला जाएगा टीम बारत की टीम में कौन कोन है रोईट सर्मा कप्तान है केहल राउल, उपकप्तान, विराट कोली, सूर्य कुमार यादव, दिपक उड़ा, रिसंपंत, दिनेश कार्तिक, हारदिक पांडिया, रविंदर चंद्र, अस्विन, युजवेंदर चहल, अक्सर पतेल, भुवनेश्वर कुमार, मुहम्मद समी, हर्शल पतेल, दिपक चाहर, ज असप्रित भुमरा, ये सभी टेम इंडिया के खिलाडिये, भारत और अस्टेलिया की T20 सिरीज कहां देखे, भारत में यह T20 सिरीज स्टोर नेटवर्क पर दिखाई जाएगे, जबकि ओनलाइन इन मैचों की डिजनी ओस्टार पर देख सकते हैं, उस्टेलिया में यह मैच चैनल साथ और फोक्स स्पोर्ट्स पर दिखाई जाएगे, भारत और अस्टेलिया की T20 रैंकिंग क्या है, भारत नमबर एक पर है, जिसकी रेटिंग्स है, 268 और अस्टेलिया नमबर छटे पर है, जिसकी रेटिंग्स है 250, क्यों जरूरी है यह सिरीज भारत और अस्टेल वर्ल्ड कप में जाने से पहले सबी सवालों के जवाब ले लिए जाएं जिसमें ओपनिंग बोलिंग मिडिल ओर्डर से जुड़ी परिशानिया है ताकि T20 वर्ल्ड कप से किसी तरह की कोई दिक्कत ना आई सबसे बड़ा सवाल तो रिसंपन्त या दिनेश कार्तिक में किसी एक को खिलाने को लेकर है साथ ही रविंदर जडेजा के बाहर होने की वज़े से प्लेइंग 11 में क्या बदला होता है यह यह भी जाना जरूरी है एक तरफ T20 की नंबर एक टीम भारत है तो दूसरी और मुझूदा वर्ल्ड चैंपियन अस्टेलिया की टीम है अस्टेलिया भी चाहेगी कि वह अपने मिशन वर्ल्ड कप को दार दे हालंकि उसने यहां कुछ खिलाडियों को अराम दिया है जबकि तीन प्लेयर चोट की वज़े से टीम का हिसा नहीं है डेविड गोनर, मिचेल स्टार्स, मिचेल मौर्स और मार्क स्टोइन्स भारत के खिलाफ होने वाली सिरीज का हिसा नहीं बन पाई इसे टी-20 वर्ल्ड कप से ठीक पहले अराम देने के तोर पर भी देखा जा रहा है अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो हमारे वीडियो को लाइक करें और चैनल को सस्क्राइब जरूर कर ले ताकि आने वाली हर किर्केट की अपडेट हम आपको सबसे पहले देते रहें धन्यवाद गाई